नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से जुड़ी हुई एक ऐसी जानकारी है जिसका आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको मैं जो समझाना चाहता हूँ, जो आपको बताना चाहता हूँ, उसे आप ठीक से समझ सकें। दोस्तों, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना एक बहुत अच्छी Scheme है जो कि भारत सरकार ने लागू करी है। करोड़ों लोगों ने इसके अंदर कनेक्शन लिया है, करोड़ों लोग इसका लाभ लेना भी चाहते हैं, लेकिन उनको ठीक से इस योजना में लाभ नहीं मिल पा रहा, क्योंकि इस योजना के अंदर बहुत सी ऐसी गलतियाँ होती जा रही हैं कि इस योजना के अंदर सभी लोग लाभ नहीं ले पाते। दोस्तों, क्या वो गलतियां हैं, इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। दोस्तों, ये आप लोगों के द्वारा ही की गई गलतियाँ हैं। दोस्तों, ये गलतियाँ बहुत छोटी-छोटी हैं, लेकिन इन गलतियों का असर बहुत बड़ा होता है और आप लोग इस अच्छी योजना का भी लाभ नहीं ले पाते आपकी ही की गई गलतियों की वजह से। तो दोस्तों, क्या है वो गलतियाँ, चलिए हम बताते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप हमसे सवाल करते हैं कि आप इस योजना के अंदर गैस बुक नहीं कर पा रहे या आपको कुछ दूसरी दिक्कतें आ रही हैं। तो दोस्तों, वो क्यों आ रही हैं? दोस्तों देखिए, जब आपने इस कनेक्शन को लिया था, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का आपने जब कनेक्शन लिया था, तो आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मांगे गए थे, जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका मोबाइल नंबर, आपका बैंक अकाउंट। ठीक है, तो आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मांगे गए थे। अब हम करते क्या है, हमने थोड़े टाइम बाद अपना मोबाइल नंबर चेंज कर लेते हैं, अपना बैंक अकाउंट भी हम दूसरा खुलवा लेते हैं। हम करवा तो लेते हैं, लेकिन उसे कभी Update नहीं करते अपनी एजेंसी में जाकर। तो दोस्तों, अगर आपने मोबाइल नंबर चेंज किया है या अपना अकाउंट नंबर चेंज किया है या अपना कुछ भी आपने चेंज किया है, तो आपको अपनी एजेंसी में जाकर भी साथ के साथ उसे Update करवाना चाहिए। दोस्तों, आप गैस बुक करने में आप बताते हैं आपको परेशानी हो रही है, वो इसीलिए होती है क्योंकि आप अपना मोबाइल नंबर चेंज कर लेते हैं। आप आपने जब कनेक्शन लिया था तो आपने कोई दूसरा मोबाइल नंबर से कनेक्शन लिया होगा, रजिस्टर्ड कोई दूसरा नंबर किया था और अब आपके पास दूसरा नंबर है। तो आप जब दूसरे नंबर से गैस बुक करेंगे तो आपकी गैस बुक नहीं होगी और सिर्फ आप फ़ोन के द्वारा ही गैस बुक कर सकते हैं। अगर आप एजेंसी में जाकर गैस बुक करेंगे तो वहाँ से भी अब गैस बुक नहीं हो पाती, क्योंकि अब इस तरह की सुविधा नहीं है। या तो अब आप ऑनलाइन गैस बुक कर सकते हैं या आप अपनी फ़ोन से गैस बुक कर सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोन को ही चेंज कर देंगे तो आप गैस बुक नहीं कर पाएंगे। अब फ़ोन को आपको क्या करना है, जल्द से जल्द अपने रजिस्टर करवाना चाहिए फ़ोन नंबर को। उसके लिए आपको अपनी गैस एजेंसी में जाना है। गैस एजेंसी में जाकर वहाँ से आपको एक फॉर्म मिलेगा। फॉर्म लेके आपने जो भी नया नंबर लिया है उस नए नंबर को वहाँ पर रजिस्टर्ड करवाइए जल्द से जल्द, ताकि आप इस योजना में जल्द से जल्द लाभ लेते रहें। दोस्तों, इसी के साथ साथ जो भी आप दूसरा जो डॉक्यूमेंट चेंज कर रहे हैं, चाहे आप अपना अकाउंट नंबर बदल रहे हैं, चाहे आप कुछ भी चेंजेस कर रहे हैं, तो आपको जल्द से जल्द अपनी एजेंसी में जाकर उन्हें भी चेंज करवाना चाहिए, ताकि आप इस योजना का ठीक-ठीक लाभ लेते रहें। दोस्तों, ये छोटी-छोटी गलतियां होती हैं और ज़्यादातर लोग यही गलतियां करते हैं कि अपने मोबाइल नंबर को बदल देते हैं या अपने डॉक्यूमेंट को कभी भी चेंज करते हैं तो वो Update नहीं करवाते, जबकि उन्हें लगातार Update करवाना चाहिए। ठीक है, तो इन गलतियों से आप बचिए। और दूसरी बात कि आप इन लोग इस कनेक्शन को क्यों नहीं ले पा रहे या इस कनेक्शन में Apply क्यों नहीं कर पा रहे, तो ये भी आपकी गलतियों की वजह से होता है दोस्तों। दोस्तों इस योजना के अंदर कुछ डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया। अगर आपके पास पूरे डॉक्यूमेंट नहीं है या आप पूरे डॉक्यूमेंट नहीं दे रहे हैं तो आप इस योजना के अंदर Apply नहीं कर पाएंगे। आपको ठीक ठीक डॉक्यूमेंट देने हैं, जैसे कि आधार कार्ड है, जनगणना List में आपका नाम ज़रूर होना चाहिए अगर आप इस योजना में Apply करना चाहते हैं तो। आपके पास वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए, बीपीएल कार्ड होना चाहिए, जनधन अकाउंट भी होना चाहिए और एक आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट होंगे तभी आप इस योजना में लाभ ले पाएंगे। अगर आप जुगाड़ करके कुछ कोशिश करेंगे तो आपको इसका लाभ नहीं मिल पाएगा, क्योंकि इसके अंदर इंक्वायरी भी होती है और आपको इसमें लाभ मिलने में दिक्कतें हो सकती हैं। तो आप गलती मत कीजिए, ठीक ठीक डॉक्यूमेंट अपने वहाँ पर दीजिए ताकि आपको इसका कनेक्शन मिल सके। और कभी भी आप जो जो भी चेंजेस करते हैं अपने एड्रेस या मोबाइल नंबर वगैरह में, तो वो भी आप टाइम टू टाइम Update करिए, क्योंकि ये छोटी छोटी गलतियाँ होती हैं लेकिन इनका असर बहुत बड़ा होता है और आप ऐसी अच्छी योजना में भी लाभ लेने में रह जाते हैं। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारे बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।